Hello everyone, welcome back to my channel nine and fine. How are you all? I wish you all would be good. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने बच्चे को गर्भ में स्वस्थ और सुंदर कैसे बना सकते हैं, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं है कि आफ्टर बर्थ ही आप अपने बच्चे को स्वस्थ, सुंदर, स्मार्ट एंड इंटेलिजेंस बना सकते हैं। आप गर्भ में भी अपने बच्चे को रिच हेल्दी डाइट देकर कुछ ऐसे काम करके बहुत सुंदर, स्वस्थ और स्मार्ट, इंटेलिजेंट बच्चे को बर्थ दे सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड इन्फॉर्मेटिव होने वाला है for every pregnant women. Video को बिना स्किप करे लास्ट तक देखना, और जो मेरे चैनल पर फर्स्ट व्यूअर हैं वो मेरे चैनल को with the bell icon subscribe कर लेना, जिससे कि मेरी वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। So without getting late, let get started. देखिए फ्रेंड्स, जब हमारी प्रेगनेंसी होती है तो हर प्रेग्नेंट वुमेन ये चाहती है कि उसका बेबी स्वस्थ हो, सुंदर हो और स्मार्ट, इंटेलिजेंट बने। तो उसके लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। और देखिए हर प्रेग्नेंट वुमेन ऐसा करती ही है कि वो अपना तो ध्यान रखती ही है, लेकिन अपने से पहले अपने गर्भ में पल रहे बच्चे का उसे सबसे ज़्यादा ख्याल आता है कि उसके लिए वो अपना और ज़्यादा ख्याल रखती है। तो आपको नौ के नौ महीने ऐसी रिच हेल्दी डाइट लेनी है जिससे कि आपका बच्चा स्वस्थ हो, सुंदर हो और उसमें किसी भी तरीके की ना फिज़िकली ना मेंटली कोई कमी रह जाए। तो उसके लिए आपको क्या करना है वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आज इस वीडियो में कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी कि सर्दियों में अगर ये सर्दी के थ्री मंथ्स या फोर मंथ्स होते हैं, अगर आप इन सर्दियों में तीन चार महीने अपना बहुत अच्छा ध्यान रख लेते हैं तो चाहे किसी का फर्स्ट ट्राइमेस्टर हो या किसी का सेकंड ट्राइमेस्टर चल रहा हो या थर्ड ट्राइमेस्टर चल रहा हो, तो अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर वाले हैं इन चार पाँच महीने में, तीन चार महीने में अपनी अच्छी खिलाई पिलाई कर लेंगे तो सर्दियों का खाना पीना लगता भी है और आपकी जो प्रेगनेंसी है वो हेल्दी और स्मूथ रहेगी। तो मैं वही बताऊंगी कि सर्दियों में ऐसा क्या खाएं कि आपकी पूरी प्रेगनेंसी स्मूथ निकले। तो देखिए सर्दियों में आपको कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपके आयरन की कमी भी पूरी करती है, आप में खून की कमी नहीं होने देती, बच्चे में किसी तरीके का न्यूट्रिशन की कमी नहीं होने देती, सारी प्रोटीन्स, विटामिन, सारी ऐसी सब्जियां आती हैं। देखिए आपको सर्दी में गुड़ और शक्कर ज़रूर लेना है। देखिए गुड़ शक्कर जिनका फर्स्ट ट्राइमेस्टर है वो तो ना लें, क्योंकि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो थोड़ी गर्म चीज़ें ले लेते हैं कुछ लेडीज़ के साथ प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप गुड़ शक्कर फर्स्ट ट्राइमेस्टर वाले ना लें, लेकिन सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर वाले आप रात में सोते टाइम शक्कर या गुड़ के साथ दूध ज़रूर लें, क्योंकि इससे जिसको लेडीज़ को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है वो भी दूर होती है और साथ में पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आप गुड़ शक्कर अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। नेक्स्ट है अगर आप सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर वाले हैं तो आप मूंगफली खाइएगा, गर्म होती हैं, गज्जक खाइएगा। जो थर्ड ट्राइमेस्टर में है वो गुड़, शक्कर और मूंगफली ज़रूर खाएं क्योंकि उनका तासीर गर्म होता है। अगर आप वो खाएंगे तो आपके सर्विक्स का मुंह भी खुलेगा और आपकी नॉर्मल डिलीवरी ईज़िली कम टाइम में और कम दर्द के साथ हो जाएगी। नेक्स्ट है आप सर्दियों में खजूर खाएं, जिनका फर्स्ट ट्राइमेस्टर में फिर कह रही हूँ वो गर्म चीज़ें नहीं खाएं, लेकिन सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर वाले खजूर ले सकते हैं क्योंकि वो आपके खून की कमी भी पूरी करता है और वो आपकी रिच हेल्दी डाइट में आता है। तो आप खजूर लें, साथ में गाजर आता है। देखिए कुछ फैमिलीज़ और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो बहुत ज़्यादा एफर्ट्स नहीं कर पाते हैं खर्चे को, तो सर्दियों में कुछ ऐसा खाना पीना आता है कि वो बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं होता है और आपके लिए रिच हेल्दी डाइट भी बन सकता है। तो गाजर हमारे लिए बहुत ज़्यादा महंगी नहीं होती है। सर्दी में गाजर का जूस पिएगा, गाजर को अपने सैलड में शामिल करिएगा, गाजर की सब्ज़ी बनाकर खूब खाइएगा, जो आपकी रिच हेल्दी डाइट बनेगी। साथ में चुकंदर, चुकंदर अगर आप लेते हैं तो उस वो आपकी आयरन की कमी को, आयरन भरपूर मात्रा में होता है चुकंदर में, जो आप में खून की कमी को पूरी करेगा और आपके बच्चे को भी हेल्दी बनाएगा। नेक्स्ट है हरी सब्जियां। सर्दियों में कितनी सारी हरी सब्जियां आती हैं, पालक, मेथी, बथुआ। तो आप पालक में बहुत आयरन होता है, आप जो हमारी कढ़ाई होती है उसमें बनाकर खाइएगा। तो आप अगर ये हरी सब्जियां खाते हैं तो आपके बच्चे को स्वस्थ रहेगा, आपका बच्चा स्वस्थ रहेगा, सुंदर होगा और गोल मोल होगा, बिल्कुल किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, उसे फुल न्यूट्रिशन मिलेगा। साथ में ड्राई फ्रूट्स, देखिए अगर गर्मी में आप ड्राई फ्रूट्स खाते हैं तो आपको भिगाकर खाने की ज़रूरत होती है, लेकिन सर्दियों में आप ऐसे भी दूध के साथ ले सकते हैं, चाहे सुबह में लें चाहे शाम में लें, तो आप ड्राई फ्रूट्स अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। नेक्स्ट आता है एप्पल। देखिए एप्पल इस सीज़न में बहुत सस्ते हो जाते हैं, पूरे सीज़न में नहीं तो समर में देख लीजिएगा और ऑटम में देख लीजिएगा, आपको सेब बहुत महंगे मिलेंगे और एक सीज़न ऐसा आ जाता है कि सेब देखने को भी नहीं मिलते हैं, लेकिन इस सीज़न में आपको सस्ते भी मिलेंगे और सेब अच्छा भी मिलता है, बिल्कुल मोटा मिलता है। और अगर उसे आप डेली अपनी डाइट में एक एप्पल ज़रूर शामिल करें तो आपको रिच हेल्दी डाइट मिलेगी। तो आप एप्पल इस सीज़न में ज़रूर खाओ, और कुछ नहीं तो इतने हमारे पास सस्ते मिल रहे हैं तो इतने तो हम खा ही सकते हैं ना, ठीक है। जो हमारी फैमिलीज़ मतलब अफोर्ड कर सकती हैं सही है, वो तो कर ही सकती हैं, लेकिन जो बेचारे नहीं कर पाते हैं तो वो अगर अपने इन चार महीने भी खाने पीने का बहुत ध्यान रख लेंगे, हरी सब्जियां खाओ, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं आती हैं, जैसे सेब है इस टाइम पे, मूंगफली देखो सस्ती आ जाती है, चुकंदर है, गाजर है, तो इन चीज़ों को तो आप अपनी डाइट में शामिल कर ही सकते हैं, तो इन्हें आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करिएगा। साथ में शिमला मिर्च, शिमला मिर्च जो है वो अपनी डाइट में ज़रूर लीजिएगा आप। शिमला मिर्च एक ऐसी सब्ज़ी है जो फुल न्यूट्रिशन के साथ बच्चे को अगर मिले तो बच्चा उससे स्वस्थ रहता है। साथ में आप ब्रोकली खाइएगा, ब्रोकली भी बच्चे के लिए हेल्दी रहते हैं। और स्वीट पोटैटो, स्वीट पोटैटो में शकरकंद जो होती है उसमें फुल न्यूट्रिशन होता है। अगर उसे आप लेते हैं सर्दियों में, चाहे सैलड में लें या फिर काफ़ी अच्छी लगती हैं, आप उसमें सैलड बनाकर ले सकते हैं, अपने खाने के साथ शामिल कर सकते हैं। तो आप स्वीट पोटैटो भी अपनी डाइट में शामिल करें। तो फ्रेंड्स, ये सब चीज़ें जो मैंने बताई हैं वो आप अपनी डाइट में अगर शामिल करेंगे तो ऐसा नहीं है कि आप अपने बच्चे को आफ्टर बर्थ ही स्वस्थ और सुंदर बना सकते हैं। आप अपने बच्चे को गर्भ में भी स्वस्थ, सुंदर और स्मार्ट एंड इंटेलिजेंट बना सकते हैं। तो आप सर्दियों में जैसे अखरोट आते हैं, अखरोट आप ज़रूर खाइएगा, जो अफोर्ड कर सकते हैं देखो, तो वो अखरोट लाकर खाइए। अखरोट में काफ़ी अच्छे न्यूट्रिशन मिलता है बच्चे को, ठीक है। तो उससे बच्चे का दिमाग भी तेज़ रहता है, बच्चा स्वस्थ होता है, बच्चा मानसिक रूप से बहुत स्वस्थ आपका बॉर्न होगा। तो आप ये सभी चीज़ें अपनी है डाइट में ज़रूर शामिल करिए और अपनी प्रेगनेंसी को स्मूथ बनाएं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।